रांची सहर को जाम से मुक्त बनाने के लिए रांची में फ्लाई ओबर निर्मान का कार्य हो रहा है एलिवेटेड कोरिडोर भी बनाए जा रहे हैं इस वक्त हम डुरंडा में हैं और डुरंडा पोस्ट ओपीस यानि मेकोन के पास से आपका ये जो एलिवेटेड कोरिडोर जो है वो सीरम टोली चौक तक जाएगा तो आप देख रहे हैं जिस तरह से लगातार जो निर्मान कारे है वो चल रहा है और अब जो है जो पियर कैप है वो लगाने का काम भी सुरू हो गया है तो आप देखेंगे लगातार काम हो रहा है और जिस तरह से जो जानकारी आप मिल रही है कि दो हजार चोबिस मैं जून तक जो है राची सहर में ये डुरंडा का हिलाका हो रातू रोड का इलाका हो या बहु बजार से कांटा टोली तक जो फ्लाइओबर निर्मान की जो बात है वो पूर्ण हो सकती है तो ये तस्वीर आप देख सकते हैं हम लोग इस वक्त रुरंडा इलाके में हैं और लगातार जो है जो काम है वो चल रहा है क्योंकि सहर में जिस तेजी से जनसंक्या बढ़ रही है गालीयों की संक्या बढ़ रही है और यातायाद बवस्था को बेहतर बनाने के लिए पहल की गई है तो हमें लगता है कि इसके लिए और एक प्रतिक्षा करनी होगी आप देख रहे हैं धीरे धीरे करके जो है अब निर्मान कारे जो है वो अपना एक सुआ रूप लेने लगा है तो आने वाले समय में थोड़ी हमें प्रतिक्षा करनी होगी तो रांची को जाम मुक्त बनाया जा सकता है और एक अस्थान से दूसरे अस्थान जाने के लिए सहर के बीचो बीच से जो ट्राफिक जाम की समस्या से लोगों को परिशानी होती थी उस समस्या से लोगों को समधान मिलेगा निजात मिलेगी समाचार प्लस के लिए कामरामेन प्रशान्त मित्रा के साथ अन्जनी कुमार राची